इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने iphone में contact कैसे डिलीट करें, वो भी मल्टीपल contact, यानी सेलेक्ट कर करके जो जो contact आपको डिलीट करना है वो वो contact कैसे डिलीट करें। तो यहाँ पे iphone में एक बहुत बड़ी problem है, आप सभी जानते होंगे। यहाँ पर आप contact में जाते हैं, मान लीजिए आपको ये contact delete करना है तो उस पर क्लिक करके एडिट पे जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर नीचे डिलीट contact पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से contact delete होता है। बट हमें क्या करना है, सेलेक्ट कर करके सारे contact जो भी सेलेक्ट करते हैं उन्हें डिलीट करना है। तो आपको एक बात बताऊंगा, बहुत थोड़ा सा डिफिकल्ट तरीका है ये करने का, हो तो जाएगा लेकिन थोड़ा सा डिफिकल्ट तरीका है। आपको इसके लिए क्या करना होगा, तो contact delete करने के लिए आपको अपने, अ, अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में जाना होगा। अगर आपके पास विंडोज का है तो भी चलेगा और मैकबुक है तो फिर वो तो इजीली हो जाएगा। बस आपको कोई एक ब्राउजर में जाना है, जैसे क्रोम में। यहाँ पर देखिए मैंने क्रोम ओपन किया है और iCloud.com ये वेबसाइट मैंने ओपन की है। आपको भी iCloud.com website open करनी है। उसके बाद आप, आप अपनी एप्पल आईडी डालिए, पासवर्ड डालिए। पासवर्ड डालने के बाद आप यहाँ पर इस पे क्लिक करके लॉगिन कर दीजिए। मैं भी कर देता हूँ। जैसे ही आप लॉगिन करते हैं आप इस पेज पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। अब इसके बाद आपको देखिए क्या करना है, अपने iphone में आए और सेटिंग्स में आए और इसके बाद यहां पर अपने iCloud के ऑप्शन पर आए, एप्पल आईडी पे, और यहां पर iCloud पे क्लिक करें। यहां पर शो ऑल पे क्लिक करें और यहां पर आपको contact दिख रहा होगा। इस तरीके से ये ऑन होना चाहिए, ऑफ मत रखना इसे, ये ऑन होना चाहिए, ठीक है। अब आप यहां पर आ जाएं, स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आए, आपको यहां पर दिखाई देगा contact ये, तो क्लिक करें, इसे ओपन कर लें। आपके सारे contact यहां पर नजर आ जाएंगे, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, जो आपके कीबोर्ड का कंट्रोल की होता है, कंट्रोल बटन, ठीक है, कंट्रोल बटन, उस पर आप क्लिक करें, क्लिक करे रहें, ठीक है। अब माउस से सेलेक्ट करें जो जो contact आपको डिलीट करने हैं, जैसे ये हो गया, ये मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूं, मैंने तीन जितने सेलेक्ट करूंगा यहां पर आते जाएंगे, ठीक है। यहां पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं ये वाला, ये वाला, और नीचे कर करके हम बहुत से contact सेलेक्ट कर लेते हैं।
देखिए आपको दस से ज़्यादा contact तो सेलेक्ट करने होंगे, क्योंकि एक दो contact तो आप इजीली डिलीट कर लेंगे। थोड़े ज़्यादा contact आप सेलेक्ट करें। तो देखिए हमने 21 contact सेलेक्ट कर लिए हैं और यहाँ पर सब आ गए हैं। अब डिलीट करने के लिए यहाँ पर देखिए ये बटन आपको यहाँ पर ये ऑप्शन सेटिंग्स का ये एक आइकन दिख रहा है, इस पे क्लिक करें और डिलीट पे क्लिक कर दें और यहाँ पर डिलीट पे क्लिक कर दें तो contact आपके डिलीट हो जाएंगे। आपके एप्पल आईडी, एप्पल के फ़ोन से भी contact delete हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप contact delete कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।